Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे एट्थ और नाइन्थ अक्टूबर के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। डेली current affairs के साथ साथ हम रेगुलर कवर करते हैं Static GK के क्वेश्चंस भी, और साथ ही में फ्रेंड्स उसके बाद हम रिवाइज भी करते हैं जो भी हम लास्ट दिन के current affairs को कवर करते हैं उन सभी क्वेश्चंस को हम रिवाइज भी करते हैं। वीडियो के अंत में आपको दो क्वेश्चन टेस्ट के लिए दिए जाते हैं, तो फ्रेंड्स आप लोग उन दो क्वेश्चन के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो ओवरऑल आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। Nothing is impossible, the word itself says I am possible. तो देखिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इम्पॉसिबल जो वर्ड है ना उसी में ही छुपा है I am possible, कि पॉसिबल है, मैं पॉसिबल हूँ। तो कुछ भी देखिए इम्पॉसिबल नहीं होता, ये सिर्फ हमारे मन में होता है। अगर आपने एक बार ठान लिया कुछ करने का तो आप उसे ज़रूर करेंगे। सिर्फ आपको खुद पर कॉन्फिडेंस होना चाहिए और आपको लाइफ की प्रॉब्लम से घबराना नहीं है, आपको हिम्मत करके अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते रहना है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट क्लास को। तो सबसे पहले बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डे से। तो ये इंपॉर्टेंट आज का पहला इंपॉर्टेंट डे है Indian air force day, very important. तो जो भारतीय वायुसेना दिवस है ये कब मनाते हैं? एट्थ अक्टूबर को ये मनाया जाता है। इस बार इंडियन एयरफोर्स जो है का कौन सा डे सेलिब्रेट हुआ है? Ninety first. Indian air force का मोटो है touch the sky with glory. Main उद्देश्य है कि जो वायुसेना है, जो एयरफोर्स है, उसको ट्रिब्यूट देना और उनका जो कंट्रीब्यूशन है उसको एक्नॉलेज करना। भारत द्वारा इस क्षेत्र, इस क्षेत्र में प्रस्तुत की गई उत्कृष्टता को स्वीकार करना। भाई जो भी इंडिया ने देखिए इस फील्ड में एक्सीलेंस हासिल किया है उसको एक्नॉलेज करना इस दिन का मेन उद्देश्य है। इंडियन एयरफोर्स की बात करें तो इंडियन एयरफोर्स की स्टेब्लिशमेंट हुई थी एट्थ अक्टूबर 1932 को, तो इसलिए 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। कुछ हेड ऑफ डिपार्टमेंट्स की बात करें कि डिपार्टमेंट के हेड कौन हैं, तो देखिए हमारे करंट में सीडीएस हैं lieutenant general Anil Chauhan, air chief हैं marshal Vivek Ram Chaudhari, army chief हैं मनोज पांडे और नेवल चीफ कौन है? Admiral R Hari Kumar. Next important day है वर्ल्ड पोस्ट डे, जो कि 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, विश्व डाक दिवस कब मनाते हैं? 9 अक्टूबर को। इस दिन देखिए यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1874 में स्विस कैपिटल बर्न। तो इसी की एनिवर्सरी के दिन जो है या इसी के एस्टेब्लिशमेंट के दिन जो है वर्ल्ड पोस्ट डे या वर्ल्ड पोस्टल डे जो है मनाया जाता है।
इस बार इसकी थीम रही है together for trust, collaborating for safe and connected future. तो ये इसकी रही है 2023 की थीम। कुछ और इंपॉर्टेंट डे की बात करते हैं जो कि अक्टूबर में सेलिब्रेट हुए हैं। देखिए अभी तक तो फर्स्ट अक्टूबर को मनाया गया था international day of the older persons और इसकी थीम रही fulfilling the promises of the universal declaration of human rights for older persons across generation. उसके बाद फर्स्ट अक्टूबर को ही सेलिब्रेट हुआ इंटरनेशनल कॉफ़ी डे जिसकी थीम रही sustainability in every cup. First October को ही मनाया गया world vegetarian day. Second October को फ्रेंड्स गांधी जयंती होती है जिसे international day of non violence भी कहा जाता है। उसके बाद फोर्थ अक्टूबर मनाया गया वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे और इस दिन की थीम रही है ग्रेट और small love them all. Fifth October को ही वर्ल्ड टीचर्स डे भी सेलिब्रेट किया गया। तो अभी तक हमने सभी इंपॉर्टेंट डेज को कवर किया है, तो इनको ज़रूर याद रखें। चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है which bank has launched a mobile hand held device to improve accessibility and convenience. किस बैंक ने पहुंच और सुविधा में सुधार के लिए मोबाइल हैंड हेल्ड जो डिवाइस है इसे लॉन्च किया है? तो इस डिवाइस को लॉन्च किया है friends State Bank of India, भारतीय स्टेट बैंक ने जो है इसे लॉन्च किया है। इस अभियान का उद्देश्य क्या है? जो फाइनेंशियल इंक्लूजन है जिसे कहते हैं वित्तीय समावेशन, तो उसे एम्पावर बनाना और जो इसेंशियल बैंकिंग सर्विसेज हैं उनको जनता तक पहुंचाना ही इसका मेन उद्देश्य है। The device specially benefit customers facing difficulties in accessing customer service outlets such as senior citizens. तो भाई कस्टमर देखिए जो डिफ़िकल्टीज़ को फेस करते हैं उन सभी कस्टमर को एक इस डिवाइस से काफ़ी स्पेशली जो है वो इस डिवाइस से उनको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। तो इसे भी लॉन्च किसने किया है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। कुछ और फैसिलिटीज़ की बात करते हैं, जैसे अभी फ़ोनपे ने देखिए लॉन्च किया था खुद का app store platform Indus application store. तो इंडस एप्लीकेशन स्टोर को लॉन्च किया था फ़ोनपे ने। उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक ने लॉन्च किया interoperable cardless cash withdrawal using UPI on ATM. Axis bank ने लॉन्च किया neo for business ban platform for MSMEs और उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने लॉन्च किया Maxima saving account and business Maxima current account. तो इसे लॉन्च किया है उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, who has been appointed as the executive director of the Reserve Bank of India recently? हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स कौन अपॉइंट हुए हैं? तो right answer is Munish Kapoor. RBI की बात करते हैं तो आरबीआई की स्थापना देखिए हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को। आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था फर्स्ट जनवरी 1949 को। आरबीआई का हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स मुंबई महाराष्ट्र में और करंट आरबीआई की जो गवर्नर है उनका नाम है शक्तिकांत दास। कुछ और रिसेंट अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं तो देखिए अभी आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के एमडी सीईओ कौन बने हैं? संजीव मंत्री। एशियन डेवलपमेंट बैंक के मार्केट सॉल्यूशन के जो वाइस प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम है Bhargav Das Gupta. HDFC bank के एमडी सीईओ पद पर रीअपॉइंट हुए हैं शशिधर जगदीशन और मास्टर कार्ड इंडिया के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं Rajnish Kumar. Next question, who has been appointed as a chairman and managing director of General Insurance Corporation of India? तो General Insurance Corporation of India के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है रामास्वामी एन जो है फ्रेंड्स इन्हें अपॉइंट किया गया है और ये एज अ चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर पद पे इनको अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Indian men's hockey team has won the gold medal by defeating which country in the Asian Games 2023? एशियाई खेलों में जो भारतीय पुरुष हॉकी टीम है उन्होंने किस देश को हराकर स्वर्ण पदक जीता है? तो ये क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट बनता है कि इंडियन मेंस की जो हॉकी टीम है देखिए उन्होंने एशियन गेम्स में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। किस कंट्री को हरा के? तो इन्होंने फाइनल में डिफीट किया जापान कंट्री को। तो फाइव एक से जापान को फाइनल में जीत हासिल करके भारत ने एक शानदार जीत जो है वो इसमें हासिल करी। तो वेरी इंपॉर्टेंट कि एशियन गेम्स में कौन सा मेडल जीता है, तो भारत ने, भारत की हॉकी टीम ने जीता है इस बार gold medal. Next question, in which sports mixed double event Deepika Pallikal and Harinder Pal Sandhu won the gold medal by defeating the Malaysian pair two two zero in the final? किस खेल की मिश्रित युगल स्पर्धा में, अब यहाँ पे देखिए हमें स्पोर्ट्स का नाम पूछा गया है कि किस खेल की मिश्रित युगल स्पर्धा में दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ने मलेशियन जोड़ी को हराकर जीता है स्वर्ण पदक। तो क्वेश्चन में ये भी बन सकता है कि ये जिनका जो पेयर है इन्होंने कौन सा मेडल जीता है, इनका नाम दे देंगे। तो फ्रेंड्स इन्होंने जीता है एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल। अब बात करते हैं कौन सी स्पोर्ट्स में, स्क्वैश। तो स्क्वैश का जो मिक्स्ड डबल इवेंट हुआ था उसमें दीपिका पल्लिकल, पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू ने फ्रेंड्स गोल्ड मेडल जीता है।
मलेशियन प्लेयर को हरा के। And this is the first time a squash mixed double tournament has featured at the Asian Games. तो पहली बार देखिए स्क्वैश मिक्स्ड युगल टूर्नामेंट को एशियाई खेलों में शामिल किया गया था। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which country has won the S A F F under 19 championship after defeating Pakistan 3-0 at the Dasharath Rangasala stadium in Kathmandu? तो काठमांडू के दशरथ रंगशाला स्टेडियम में पाकिस्तान को हराकर S A F F under 19 championship किस देश ने जीती है? देखिए जो S A F F championship है ना, ये फ्रेंड्स फुटबॉल चैम्पियनशिप है और ये इस बार किसने जीती है? इंडिया ने। तो क्वेश्चन में ये भी पूछ सकता था, पूछ सकते थे कि इंडिया ने किस टीम को हराकर जो है ये चैम्पियनशिप जीती, तो इंडिया ने इसमें डिफीट किसे किया? पाकिस्तान को। भारत के लिए मंगलिनथांग किपगेंग और गुएंगसर गोयारी, इन्होंने जो है भारत के लिए गोल किया था, स्कोर किया था और भारत को जीत हासिल दिलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है Ayhika Mukherjee and Sutirtha Mukherjee have won the bronze medal in the women's double in which sport at the Asian Games 2023? तो इन दोनों के नाम ज़रूर याद रखेंगे प्लेयर्स के। और इन्होंने एशियाई खेलों में कौन सा मेडल जीता है? ब्रॉन्ज, जिसको कहते हैं कांस्य पदक। अब यहाँ पूछा है किस खेल में जीता है, तो क्वेश्चन में देखिए प्लेयर्स से ये भी पूछ सकते हैं कौन सा मेडल जीता, किस स्पोर्ट्स में जीता, इस तरह से क्वेश्चन आपके बन सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इन्होंने जो ब्रॉन्ज मेडल जीता है वो जीता है टेबल टेनिस में। तो टेबल टेनिस की जो वुमेंस का डबल हुआ था उसमें इन्होंने जीता है bronze medal. Next question, athlete Shi Hailin walks 100 metre on the slack line in less than 2 minutes and set a world record. He is from which country? तो एथलीट she Helen ने 2 मिनट से भी कम समय में स्लेक लाइन पर 100 मीटर चलकर इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया है। और ये किस देश से हैं? तो फ्रेंड्स प्लेयर की बात करते हैं तो ये कौन सी कंट्री से हैं? चाइना से हैं और इन्होंने सेट किया है वर्ल्ड रिकॉर्ड। तो चाइना के एथलीट ने सबसे फास्ट, सबसे तेज 100 मीटर स्लेक लाइन वॉक का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड था वो ब्रेक कर दिया, वो तोड़कर इन्होंने जो है वो नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। इससे पहले फ्रांस के जो एक प्लेयर थे लुकास मिलर्ड, उन्होंने जो है रिकॉर्ड सेट किया था, तो उसी रिकॉर्ड को जो है एथलीट she जो हेलन है इन्होंने ब्रेक कर दिया है एशियन गेम्स में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारा, Arjun Singh and Sunil Singh won the bronze medal in the men's canoe double dash event at the Asian Games 2023। तो अर्जुन सिंह और सुनील सिंह ने एशियाई खेल 2023 में पुरुषों की कैनो डबल, मतलब हमें यहाँ पे मीटर्स बताना है कि कितना मीटर स्पर्धा थी जिसमें कौन सा मेडल जीता है, इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सही आंसर है 1000 मीटर। तो मेंस जो है मेंस कैनो डबल 1000 मीटर जो इवेंट था उसमें इन्होंने कौन सा मेडल जीता, अगर इस तरह से क्वेश्चन बनेगा तो फ्रेंड्स इन्होंने जीता है bronze medal. Next question, Indian women's kabaddi team clinched gold at the Asian Games after defeating which kabaddi team? भाई भारतीय महिला जो कबड्डी टीम है उन्होंने कौन सा मेडल जीता है? तो एशियन गेम्स में इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। किस कबड्डी टीम को हराकर गोल्ड मेडल जीता है? सही आंसर है चाइनीज ताइपी टीम को हराकर भारत की जो वुमेन्स कबड्डी टीम है इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। तो जितने क्वेश्चंस देखिए एशियन गेम्स से यहाँ आ रहे हैं वो सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, क्योंकि एशियन गेम्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। उसमें हम आपको अलग से एक वीडियो कोशिश करेंगे पूरा प्रोवाइड करने की, तो ज़रूर याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडियाज़ ज्योति सुरेखा वेनम, इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने जीता है फ्रेंड्स वुमेन्स का इंडिविजुअल जो कंपाउंड इवेंट हुआ था उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। तो डायरेक्ट अगर क्वेश्चन मैंने कि ज्योति सुरेखा वेनम ने कौन सा मेडल जीता है, गोल्ड मेडल। तो ध्यान रखिए किसी, अगर किसी भी स्पोर्ट्स में पहली बार इंडिया का गोल्ड आया है या पहली बार कोई मेडल आए तो वो तो ज़रूर याद रखें। She is related to which sport, इनका संबंध किससे है? तो इनका संबंध है आर्चरी से। तो ज्योति, अ, ज्योति सुरेखा ने डिफीट किया था साउथ कोरिया की सो चाओवॉन को फाइनल में, और ये आर्चरी में इस बार इंडिया का ये सेवेंथ मेडल आया था। अब बात करते हैं देखिए किस कंट्री ने टॉप किया है in the medal tally in Asian Games 2023। भाई फ्रेंड्स अगर बात करें एशियन गेम्स की तो एशियन गेम्स में इस बार जो मेडल टैली रही उसमें नंबर वन पे रहा चाइना। चाइना के सबसे ज़्यादा मेडल्स आए, देख लीजिए लिस्ट थोड़ा सा। तो चाइना ने अगर बात करें टोटल जीते 383 मेडल्स, और 383 फ्रेंड्स मेडल्स में से गोल्ड हैं 201, सिल्वर हैं, अ, 111 और ब्रॉन्ज हैं 71। तो एक तो हमें याद रखना है कि फर्स्ट प्लेस पे कौन सी कंट्री रही। उसके बाद अगर हम इंडिया की पोजीशन देखें तो आप देख सकते हैं सेकंड पे जापान रहा, फिर थर्ड पे है साउथ कोरिया, फोर्थ पे जो है वो इंडिया रहा है। तो इंडिया जो है मेडल टेबल में कौन से नंबर पे रहा, तो एशियन गेम्स की बात करते हैं, इंडिया रहा है फोर्थ नंबर पे और इंडिया ने जीते हैं टोटल 107 मेडल। भारतीयों के लिए इस बार बहुत अच्छा देखिए रहा, बहुत सफल रहा एशियन गेम, 100 प्लस मेडल्स भारत के नाम आए, 107 मेडल्स।
जिसमें 28 गोल्ड, 38 सिल्वर और 41 है ब्रॉन्ज मेडल। तो ये अलग-अलग भी पूछ सकते हैं कि एशियन गेम्स में भारत ने टोटल कितने गोल्ड मेडल जीते या टोटल कितने पदक जीते, इस तरह से पूछ सकते हैं। तो थोड़ा सा आप फर्स्ट वाला याद रखें और इंडिया का ज़रूर याद रखें। एशियन गेम्स अच्छा कहाँ पे आयोजित हुए थे, तो इसका वेन्यू भी याद रखेंगे, चाइना के हांगझोउ में एशियन गेम्स का आयोजन किया गया था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं Static GK के क्वेश्चंस की। तो देख लीजिए पहला क्वेश्चन क्या है। First question, the dash period has been described as the golden age of the Indian history. किस काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा गया है? तो गोल्डन एज जो कहा गया है वो कहा गया है गुप्ता पीरियड को। तो गुप्ता पीरियड को डिस्क्राइब किया गया है the golden age of the Indian history. ये पीरियड रहा था between fourth to, uh, sixth century AD और इसे गोल्डन एज कहा गया बिकॉज जो लार्ज अचीवमेंट्स हुई थी, uh, इंडिया ने जो है मैथमेटिक्स, एस्ट्रोनॉमी, स्कल्पचरिंग, पेंटिंग, तो जो, अ, बड़ी-बड़ी उपलब्धियाँ हासिल करी थी वो गुप्ता एम्पायर के दौरान करी थी, इसलिए गुप्ता पीरियड को कहा जाता है golden age of the Indian history. अगला question, during the Gupta period gold coins were called by which names. गुप्त काल में सोने के सिक्कों को किन नामों से पुकारा जाता था? तो सोने के सिक्के जो थे फ्रेंड्स उन्हें कहा जाता था दिनार, ठीक है। और गुप्ता पीरियड में अलग-अलग पीरियड में देखिए सभी ने अपने अलग-अलग कॉइन्स के नाम रखे थे। तो गुप्ता पीरियड की बात करेंगे तो गोल्ड कॉइन को जो कहा जाता था दिनार कहा जाता था। अगला question, who has defeated Rana Sanga in the battle of Khanwa in 1527? 1527 में खानवा के युद्ध में राणा सांगा को किसने हराया था? तो राणा सांगा को इस युद्ध में हराया था बाबर ने। बैटल ऑफ खानवा जो है ये खानवा विलेज है भरतपुर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में, उसके पास ये लड़ाई हुई थी 16 मार्च 1527 में। तो ये लड़ाई मुगल एम्परर बाबर और राजपूत, अ, के बीच हुई थी। राजपूत को इसमें लीड किया था राणा सांगा ने मेवाड़ की तरफ से। तो उसी युद्ध में जो है बाबर ने राणा सांगा को हराया था। अगला question, who was the first Mughal emperor in India? Bharat में पहला मुगल सम्राट कौन था? तो यहाँ हमारा सही आंसर होगा बाबर। बाबर जो है फर्स्ट मुगल एम्परर था भारत में। और बाबर ने देखिए इब्राहिम लोदी को हराया था 1526 में battle of first battle of Panipat में। और उसी के बाद इंडिया में जो है मुगल एम्पायर की शुरुआत हो गई थी, मुगल एम्पायर स्टेबलाइज्ड हो गया था।
और बाबर के बाद कौन आया था? बाबर का बेटा हुमायूं जो है वो बाबर के बाद आया था। अगला क्वेश्चन देखिए, who among the following was killed by Chhatrapati Shivaji in the battle of Pratapgarh? निम्नलिखित में से किसे छत्रपति शिवाजी ने प्रतापगढ़ के युद्ध में मारा था? तो किसे मारा था? आंसर अफजल खान। तो अफजल खान को छत्रपति शिवाजी ने किस बैटल में डिफीट किया ये भी पूछ सकते हैं, battle of Pratapgarh. Battle of Pratapgarh की बात करें, ये लड़ाई लड़ी गई थी टेंथ ऑफ नवंबर 1695 को महाराष्ट्र में। देखिए प्रतापगढ़ फोर्ट के पास जो है, प्रतापगढ़ फोर्ट था, उसी के पास एक टाउन था सतारा, जहाँ पे ये लड़ाई लड़ी गई थी। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं क्वेश्चंस। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हम लास्ट जो हमने सैटरडे क्वेश्चन किए थे उनको फ्रेंड्स चलिए हम रिवाइज कर लेते हैं क्विक। तो पहला क्वेश्चन है, which country signed MOU to boost investment and collaboration in industry? उद्योग में निवेश और सहयोग को बढ़ावा देने के लिए किन देशों ने समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो ये समझौता हुआ इंडिया और यूएई के बीच। Which country will host the G twenty parliament speaker summit? कौन सा देश जी ट्वेंटी संसद अध्यक्ष शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो फ्रेंड्स इसे होस्ट करेगा इंडिया। अगला क्वेश्चन है, who launched Navy's updated indigenous programme Swavlamban 2.0? तो स्वावलंबन 2.0 को किसने लॉन्च किया है? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। Basohli Pashmina is one of the oldest traditional handicraft in the state of Jammu Kashmir on which district, जिसे जीआई टैग मिला है तो ये है जम्मू कश्मीर के कठुआ डिस्ट्रिक्ट से। Who is the chairman of the State Bank of India, जिनका टेन्योर अभी एक्सटेंड किया गया है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं दिनेश खारा, जिनका कार्यकाल अगस्त 2024 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। अगला question, who has recently been awarded the Spinoza prize related to climate change? Spinoza पुरस्कार से सम्मानित किया गया है डॉक्टर जोयता गुप्ता को। दी नॉर्वे नोबेल कमेटी ने देखिए नोबेल पीस प्राइज़ किसे दिया है? नोबेल पीस प्राइज़ को देने का निर्णय लिया है किसे? नरगिस मोहम्मदी को। Who received Bal Sahitya Puraskar in Manipuri language? Manipuri भाषा में बाल साहित्य पुरस्कार प्राप्त हुआ है दिलीप नोंगमैथम को। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। अब बात करते हैं टेस्ट की। तो आज का देखिए टेस्ट का पहला क्वेश्चन है, लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ किसने जीता? तो साहित्य में नोबेल पुरस्कार ये किसने जीता है? और दूसरा क्वेश्चन है, आईसीसी ने जो है अभी देखिए वर्ल्ड कप जो चल रहा है जो कि 5 अक्टूबर को शुरू हो गया था। तो आईसीसी के द्वारा वर्ल्ड कप 2023 के लिए ग्लोबल एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। इसी के साथ आज का डेली Current Affairs का सेशन कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.